भारत और बांग्लादेश की महिला टीमों के बीच वनडे सीरीज खेली गई। आपको बता दें कि सीरीज का आखिरी मुकाबला मीरपुर के शेर बांग्ला क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया। इस मुकाबले की बात करें तो बांग्लादेश ने 225 रनों का स्कोर खड़ा किया। जवाब में भारतीय टीम उनचास दशमलव तीन ओवर में 225 पर ही पैक हो गई, यानी कि मुकाबला टाई हो गया और मुकाबला टाई होने के चलते सीरीज एक एक से बराबरी पर छूट गई। इसके अलावा अगर बात करें भारतीय महिला क्रिकेट टीम की तो टीम इंडिया इस मुकाबले में जीत की ओर आगे बढ़ रही थी। साथ ही सीरीज भी टीम इंडिया आराम से जीत जाती। टीम को आखिरी नौ ओवर में 36 रनों की आवश्यकता थी। छह विकेट भी हाथ में थे, लेकिन लगातार टीम इंडिया अपने विकेट खोती चली गई और साथ ही साथ इसमें एक बड़ा अहम रोल अंपायरिंग ने भी निभाया। दरअसल आपको बता दें कि आखिरी ओवर में पहली दो गेंदों पर टीम ने एक एक रन आसानी से बनाए। तीसरी गेंद पर मेघना सिंह का विवादास्पद तरीके से कैच आउट होना टीम के लिए मैच का टर्निंग पॉइंट रहा। इसके अलावा इस आउट दिए जाने के बाद मौजूद बल्लेबाज भी थोड़े से नाराज नजर आए। साथ ही भारतीय कप्तान भी खुद अंपायरिंग के फैसले से काफी खफा नजर आई। मैच के बाद उन्होंने खुलकर अंपायर्स को लेकर बातचीत की। उन्होंने कहा कि देखिए, जिस तरीके से अंपायरिंग हुई है वो वाकई निराशाजनक थी। साथ ही आपको ये भी बता दें कि मैच में भारतीय कप्तान को भी एलबीडब्ल्यू दे दिया गया था, जिससे हताश होकर हरमनप्रीत कौर ने स्टंप पर बल्ले को भी दे मारा था। हरमनप्रीत कौर ने इस मैच के बाद कहा कि बांग्लादेश ने वाकई अच्छी बल्लेबाजी की और उन्होंने जिस तरीके की स्थिति थी उसके अनुसार ही बल्लेबाजी की, दौड़कर रन भी चुराई। लेकिन अगर बात करें हमारी बल्लेबाजी की तो हमने भी काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी की, नियंत्रित होकर के बल्लेबाजी की। लेकिन जैसा कि मैंने आपसे पहले कहा कि अंपायरिंग के फैसलों ने काफ़ी हमें इस मैच में पीछे धकेल दिया और मैं अंपायरिंग के फैसले से काफ़ी ज़्यादा निराश हूँ। हरमन ने आगे कहा कि जिस तरीके से हमने खेल यहाँ खेला वो वाकई शानदार था, लेकिन अंपायर्स ने हमें अपने फैसले से काफ़ी ज़्यादा चुकाया है, जिससे हम ज़्यादा निराश हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि हम जब अगली बार बांग्लादेश आएंगे तो ये हमें सुनिश्चित करना होगा कि आखिरकार इस तरीके की अंपायरिंग से कैसे निपटना है और कैसे उसके लिए खुद को तैयार करना है। आपको ये बता दें कि भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने इससे पहले बांग्लादेश के खिलाफ तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज भी खेली थी, जहां टीम ने दो एक से आसानी से जीत हासिल कर ली थी। वनडे सीरीज के आखिरी मुकाबले में भी टीम इंडिया जीत की ओर आगे बढ़ रही थी, लेकिन अंपायरिंग के कुछ फैसलों की वजह से भारतीय टीम इस सीरीज को नहीं जीत पाई और सीरीज एक एक से बराबर हुई और दोनों टीमों को संयुक्त रूप से विजेता घोषित कर दिया गया। बहरहाल अगर टीम इंडिया के अगले छह महीने के शेड्यूल की बात करें तो भारतीय टीम को न्यूजीलैंड, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया का दौरा करना है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अब ताज़ा अपडेट के लिए बनी रही वन इंडिया के साथ। नमस्कार।